आप देख रहे हैं रोयल पत्री का पहचान बनाने में ततपर है इस फैशन वीक कम ब्यूटी पेजेंट का आयोजन 14 से 16 अपरेल तक किया गया जहां राजे स्तर के 80 विजेताओं ने भाग लिया ग्रैन फिनाले की विशेशता ये रही कि इस फैशन वीक में राजियों से आये उभरते दिजाइनरों द्वारा बनाई गई उत्कृष्ट डिजाइन को ब्यूटी पेजेंट में भाग ले रही युवा प्रतिभागियों द्वारा राम पर प्रदर्शित किया गया इस शो में जैपूर फैशन उद्योग की हस्तियां देखी गई जिसमें स्टाइल स्कूल के संस्थापक अभिम्यू तोमर, H.I.F.T की निदेशक अंजली गुपता और भूतपूर्व ग्राउन होल्डर स्वाती कुमार जैसे नाम शामिल है तो जैसा कि मैंने बोला है तीसरी कैटेगरी है जो अन्मेरिड फीमेल्स हैं 18 प्लस यानि कि इसमें भी एज कोई बार नहीं है जो भी 18 प्लस है और मैरिड नहीं है वो मिस वोग स्टार इंडिया में पार्टिसिपेट कर सकते हैं इसमें भी हमने साड़े 300 से जादा रेजिस्ट्रेशन लिये जो उसके बाद उनका अधिशन लिये और उसके बाद में फाइनली जो आपी हमें इस देख रहे हैं ये पूरे इंडिया से हैं So now I would want the winner to speak Hello I'm just feeling very nice I saw.. I think the, all the hard work just pulled off and everybody is looking so pretty I am just so happy and excited to be with everybody here And I am just looking forward to just grow in this industry even more Thank you The name is Tibya वक्स्तार में एक श्रार मेरा दो वकस्तार है स्थेर थे हां कॉम गिरने कि और प्रॉटर थे च्छोर्णे डिक मीधा ट्सक्राइब कर दो सौर्ट ऐस वर्लान था चब्या डोट गूरक टाना में रिकिकीM इंधे उन्नर्ट बिल्स आइ Hello everyone, मेरा नाम नेशका सवेरा है, मुझे वोक स्टा के तरफ से मिस राइजिंग स्टार का टाइटल मिला है ये प्लाटफर्म मेरे लिए बहुत न्यू था और मुझे हमेशा से बच्पिन से ये बहुत करना पसंद था मुझे प्रिजेंट करने का मोका मिला और मुझे लगा नहीं था में जीतूंगे और में टॉप 5 में आऊंगी बट ये होने के बाद मुझे बहुत अच्छा लग रहा है बहुत हार्ड वर्क किया है और इन सब से मिलके तो और बहुत ज्यादा अच्छा लगता है